नमस्कार दोस्तों, anoop study zone में आपका स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे हैं भारत का भूगोल। भारत के भूगोल में हम जो प्रश्नों की श्रृंखला है, इसमें आज हम लोग पढ़ेंगे जो भारत के जो जलवायु हैं, यानी कि जो भारत के जो मानसूनी जलवायु हैं उनके बारे में हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे, यानी कि इसको प्रश्न उत्तर के रूप में हम लोग देखेंगे, जो कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं। साथ ही साथ जो भी क्वेश्चन इस टॉपिक से बन सकते हैं उसको भी इसमें शामिल किया गया है। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लास्ट तक जरूर देखें, ये आपके लिए काफ़ी उपयोगी सिद्ध होगा। साथ ही अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को भी दबाएँ, जिससे कि जो भी अगला वीडियो पड़े उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बिना देर किए हुए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। मानसून शब्द की उत्पत्ति हुई, तो मानसून शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो अरबी भाषा से हुई है। ये अरबी भाषा के मौसम शब्द से लिया गया है, मौसम शब्द से लिया गया है। और मौसम का जो अर्थ होता है वो होता है पवनों की दिशा का मौसम के अनुसार उलट जाना। यानी कि जब भारत में अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से जो चलने वाली हवा होती हैं उनके जो दिशा में समय यानी ऋतु, ऋतु के अनुसार जो परिवर्तन होता है, तो इसी संदर्भ में जो भारतीय जलवायु है इसको मानसूनी जलवायु कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, भारत मूलतः एक मानसूनी देश है। ये कथन कारण वाला क्वेश्चन है। भारत एक मूलतः मानसूनी देश है, कारण में है उच्च हिमालय उसे जलवायु संबंधी विशिष्टता प्रदान करता है। जी बिल्कुल सही है, भारत एक मानसूनी देश है, अभी आप लोगों ने पीछे भी देख लिया था, ठीक है। और उच्च हिमालय इसे जलवायु संबंधी विशिष्टता प्रदान करता है, तो वो कैसे कराता है? देखिए दो मुख्य रूप से ऋतु देख हम लोग देखेंगे, यहाँ पे चर्चा करेंगे। जैसे कि एक करेंगे शीत ऋतु और दूसरा करेंगे ग्रीष्म ऋतु। यानी कि जो गर्मियों में जो भारतीय मानसून यानी कि जो जलवायु बारिश होती है, जो हवाएं चलती हैं, दक्षिण पश्चिम मानसून से तो बारिश होती है, सबको पता है। तो ये हवाएं जब चलती हैं तो ऊपर जाकर आप देखेंगे कि जो बंगाल की खाड़ी से उठती है हवा और जाकर मेघालय या ब्रह्मपुत्र घाटी में बारिश करती है, फिर वहाँ से पश्चिम की तरफ मुड़ जाती है। तो कारण क्या है, हिमालय जो उसको है कवर किया पड़ा है, जिसकी वजह से जो आपके उत्तरी मैदान में हैं वहाँ पर भी बारिश हो जाता है। साथ ही साथ हम लोग देखेंगे कि जो अरब सागर शाखा से जो हवाएं उठती हैं वो भी जाकर मुड़ जाती हैं पूर्व की तरफ। तो इस प्रकार से दोनों को मिलने से भी बारिश होता है और ये हिमालय इनको विशेषता प्रदान करता है। जबकि ठंडियों में हम देखेंगे कि जो साइबेरियन हवा आती है, कौन सी हवा आती है? साइबेरियन हवा आती है, उनको भारत में प्रवेश करने से रोकता है।
अगर हिमालय नहीं होता तो जो उत्तर भारत है वो काफ़ी प्रभावित हो जाता है, ठंडियों में हाड़ कंपाने वाली ठंड पड़ती और काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हो जाता। जो फसल अच्छी खासी होती है वो उसमें भी समस्या आ जाती। तो इस प्रकार से कह सकते हैं कि हिमालय भी उसे जलवायु संबंधी विशेषता प्रदान करता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए ए तथा आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी है। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य में मानसून का आगमन सबसे पहले होता है? तो भारत के किस राज्य में होता है? केरल में। हम लोग देखेंगे कि केरल में सबसे पहले ऐसे माना जाता है कि पंद्रह जून को मानसून आ जाता है। तो सबसे पहले जो केरल राज्य है, यहाँ पे ये भारत मान लेते हैं, भारत के जो यहाँ पे केरल है, केरल पे सबसे पहले मानसून का आगमन होता है। नेक्स्ट है, भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा है। तो भारत में जो ग्रीष्मकालीन मानसून के जो प्रवाह की दिशा है वो क्या है? दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व। हम लोग देखते हैं कि ऐसे भारत है और भारत में जो हवा चलती है कुछ इस प्रकार से चलती है। अगर दिशा की बात करें तो कई लोगों को दिशा में कहते हैं कैसे कि ये उत्तर हो गया आपका दक्षिण और ये हो गया पूरब और ये हो गया पश्चिम। तो ये हवाएँ कुछ इस प्रकार से चलती हैं। तो इनकी दिशा क्या है? इनकी दिशा हो गई आपका दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व। कई बार हवाओं का गांव में अगर आप लोगों ने देखा होगा कि लोग हवाओं का दिशा जानने के लिए कि सोचते हैं कि कौन सी हवा चल रही है, तो नीचे से मुट्ठी में धूल उठाते हैं और छोड़ते हैं, तो देखते हैं कि जिस दिशा की तरफ हवा मतलब ये जो धूल है चली गई, तो इसका माना जाता है कि जस्ट उसके अपोजिट की हवा चल रही है। ठीक है, तो ऐसे भी आप लोग जान सकते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे सूखा स्थान है? तो इसमें सबसे सूखा जो स्थान है वो है आपका लेह। लेह में बारिश कह सकते हैं कि नगण्य होती है, बहुत ही कम बारिश होती है, सबसे सूखा स्थान है भारत का। नेक्स्ट है, भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? तो ये पाया जाता है आपके राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में। अब दैनिक तापांतर का अर्थ क्या होता है ये भी यहाँ पे जान लेते हैं। दैनिक का मतलब होता है डेली या रोज, और तापांतर का मतलब ये होता है ताप में अंतर, यानी कि यहाँ पे बात हो जाएगी कि एक दिन में रात भी होता है और दिन, यानी कि 24 घंटे में रात और दिन दोनों को मिलाकर एक दिन माना जाता है। तो इसमें देखेंगे कि दिन के समय सूर्य के किरणें पड़ने की वजह से जो यहाँ के रेत होते हैं, जो यहाँ के मरुस्थल होते हैं, वो क्या होते हैं, अत्यधिक गर्म हो जाते हैं, जबकि वहीं रात में जो ये मरुस्थल होते हैं काफ़ी ठंडे हो जाते हैं। तो इस प्रकार से हम लोग देखेंगे कि इनके जो डेली के जो तापमान है इसमें काफ़ी ज़्यादा अंतर होता है, तापांतर इसी को कहते हैं।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें दो कथन है। कह रहा है कि दक्षिणी भारत से उत्तरी भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है। जी बिल्कुल सही है। दक्षिण से और जैसे जैसे ऊपर चलती है हवाएं रास्ते में अपना बारिश करते हुए चलती जाती हैं और ऊपर कह सकते हैं उत्तर की तरफ इनके मात्रा में कमी आती जाती है। वहीं दूसरा है, उत्तरी भारत के मैदानों में वार्षिक वृष्टि की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है। ये भी सत्य है। जो बंगाल की खाड़ी से जो उठने वाली हवाएँ हैं, जो मानसून है, बारिश करते हुए पश्चिम की तरफ आप देखते हैं कि वहीं आपका पश्चिम बंगाल में बारिश ज़्यादा होता है। फिर उसके बाद से जैसे जैसे हवाएँ पश्चिम की तरफ मुड़ते हैं, यानी कि बिहार, फिर उत्तर प्रदेश, इस प्रकार से दिल्ली, दिल्ली जाते जाते आप देखेंगे कि लगभग छप्पन सेंटीमीटर ही बारिश कर पाती है। तो देख सकते हैं इससे भी। तो इस प्रकार से आंसर इसका क्या हो जाएगा, सी, एक और दो दोनों सही है। अगला है, अमृतसर एवं शिमला लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित हैं, परंतु उनकी जलवायु में भिन्नता का कारण क्या है? तो इनके जलवायु में जो भिन्नता का कारण है वो है उनकी ऊंचाई में भिन्नता। भले ही ये एक ही अक्षांश पे स्थित हैं, भले ही मान लेते हैं कि एक डिग्री पे ये है, एक डिग्री पे ये है, लेकिन हम देखेंगे कि जो शिमला है ये क्या है, एक पहाड़ी रीजन है, पहाड़ पे बसा है, हिमाचल प्रदेश में स्थित, हिमालय की राजधानी भी है शिमला। तो ये क्या है, यहाँ पे स्थित है। जबकि मान लेते हैं ये अमृतसर है आपका, यहाँ स्थित है, तो हम देखेंगे कि यहाँ इनके ऊंचाई में क्या है, भिन्नता है, जिसके वजह से यहाँ की जलवायु में भी भिन्नता है, यहाँ पे बर्फबारी भी होती है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, भारत के कोरोमंडल तट पर वार्षिक वर्षा होती है। तो भारत के जो कोरोमंडल तट पर जो वार्षिक वर्षा होती है वो अक्टूबर नवंबर में होती है। ये मत समझिएगा कि जून जुलाई में होती है, नहीं, ये इसका अक्टूबर नवंबर में होती है, यानी कि शीत ऋतु में बारिश होती है। अगला है, मालाबार तट पर जुलाई में भारी वर्षा हो रही होती है तो तमिलनाडु अपेक्षाकृत शुष्क रहता है। जी बिल्कुल सही है, मालाबार तट पर जुलाई में भारी वर्षा होती है जबकि तमिलनाडु अपेक्षाकृत शुष्क रहता है। कारण क्या है? कारण ये है कि मान लेते हैं ये जैसे भारत की जो है, भारत के जो दक्षिणी किनारा है आपका, यह हो गया आपका इधर तमिलनाडु राज्य है, तमिलनाडु, और ये हो गया आपका केरल के मालाबार तट। ठीक है, यहाँ पे जो अरेबियन जो शाखा है या अरेबियन ब्रांच कह सकते हैं, इनसे हवाएँ टकराती हैं, क्योंकि यहाँ पे पहाड़ियाँ हैं। कौन कौन सी पहाड़ियाँ हैं? अनाईमुडी है, ठीक है, कुद्रेमुख है, महेंद्रगिरी इत्यादि यहाँ पे हैं। इनसे जाकर ये हवाएँ टकराती हैं और बारिश कर देती हैं। जबकि यहाँ से जो ये हवाएँ उठती हैं इनके सीधे पैरेलल हो जाती हैं और बारिश नहीं करती हैं। तमिलनाडु अरब सागरीय मानसून की वृष्टि छाया क्षेत्र में स्थित है, ये भी सही है। इस यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ से ये बारिश यहाँ पे टकराने के बाद से बारिश करेगी और हवा ऊपर चढ़ के, जैसे ये माउंटेन है, यहाँ पे ये टकराई, बारिश करी और ये जब हवाएं क्या होगी, बारिश कर दी, इसके बाद से ये उतरेंगी। यहाँ पे जब उतरेंगी तो यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ पे ये वृष्टि छाया क्षेत्र हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे बारिश करेंगी नहीं, तो इसलिए इसमें दोनों सही है। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ये। अगला है, भारत में शीतकालीन पवनों की दिशा क्या होती है? तो भारत में जो शीतकालीन जो पवन होती हैं उनकी दिशा हम देखेंगे तो दक्षिण पूर्व से, ठीक है, दक्षिण पूर्व से उत्तर पूर्व की तरफ होती है। नहीं, बिल्कुल गलत है, उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की तरफ होती है। भारत में जो शीतकालीन पवनों की जो दिशा होती है वो उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की तरफ होती हैं, ये आप लोग ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, कोपेन ने भारत को कितने जलवायु प्रदेशों में विभक्त किया है या बांटा है? तो इन्होंने भारत के जो जलवायु हैं उनको आठ भागों में बांटा है। नेक्स्ट है, उत्तर पश्चिमी भारत में शीतकालीन वर्षा का कारण क्या है? तो उत्तर पश्चिमी भारत में जो शीतकालीन वर्षा यानी कि ठंडी के समय में जो बारिश होती है वो पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है, जो आपका हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पंजाब, ठीक है, कुछ दिल्ली में, कुछ पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी इनका क्या होता है, पश्चिमी विक्षोभ के कारण बारिश होती है। कब होती है? शीत ऋतु में होती है। नेक्स्ट है, भारत में प्रवेश करने वाले शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति कहाँ होती है? तो इन जो चक्रवात होते हैं इनका जो उत्पत्ति होती है वो भूमध्य सागर से होता है। भूमध्य सागर से होते हुए फिर आगे बढ़ती हैं इनकी, या फिर कह सकते हैं इनकी जो दशा दिशा होती है वो पश्चिम से पूर्व होती है और आकर यहाँ पे टकराती हैं और बारिश करती हैं। नेक्स्ट है, वर्तमान में विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मासिनराम निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो मासिनराम जो है वो मेघालय राज्य में स्थित है। मेघालय के जो खासी पहाड़ी है उसी पर स्थित है। चेरापूंजी, चेरापूंजी के मासिनराम में स्थित है ये। यहाँ पे विश्व के सर्वाधिक बारिश होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर सूर्य सिर के ऊपर कभी लंबवत नहीं चमकेगा? तो वो है आपका दिल्ली। दिल्ली में जो सूर्य है वो सिर के ऊपर लंबवत नहीं चमकेगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो इसमें आम्र वर्षा उड़ीसा, आंधी उत्तर प्रदेश, कालबैसाखी पश्चिमी बंगाल, लू उत्तर पश्चिमी भारत। यहाँ पे आंसर हो जाएगा ये। जो आम्र वर्षा होता है वो आपका जो केरल है, केरल में, केरल कर्नाटक कह सकते हैं, वहाँ पे जो पहला बौछार पड़ता है, जो बारिश होती है उसे आम्र वर्षा कहते कहते हैं। और कह सकते हैं कि ये जो बारिश होती है काफ़ी इम्पोर्टेंट होती है और वहाँ पे जो आम होता है उनको पकने में काफ़ी सहायता करती है। इनको अलग अलग जगहों पे अलग अलग नाम से जाना जाता है। आंधी उत्तर प्रदेश में बिल्कुल सही है, काल बैसाखी पश्चिम बंगाल में और लू उत्तर पश्चिमी भारत में कहा जाता है। नेक्स्ट है, भारत की जलवायु में स्थानिक भिन्नता मिलने का निम्न में से प्रमुख कारण क्या है? तो भारत की जो जलवायु है इसमें जो स्थानिक भिन्नता मिलती है, इसमें जो प्रमुख कारण है वो है आपका देश की प्राकृतिक विषमता। देश की प्राकृतिक विषमता हम लोग अभी अब पढ़ ही रहे हैं कि देख रहे हैं कि भले ही शिमला और अमृतसर एक ही अक्षांश पे स्थित है, लेकिन इनकी जलवायु में भिन्नता, तो वही उनके उच्चावच के कारण। फिर वहाँ पे हम लोग देखें कि केरल के मालाबार तट पे बारिश होती है, जबकि वहीं कोरोमंडल तट पे बारिश नहीं होती है। ये भी क्या है, वही प्राकृतिक विषमता। फिर हम लोग देखते हैं पठारी क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र, ये सब क्या है, प्राकृतिक विषमता के कारण ही ऐसा होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय मानसून को प्रभावित नहीं करता है? तो इसमें कौन नहीं करता है? देखिए एल नीनो, एल नीनो बिल्कुल करता है। एल नीनो के आने से जो भारतीय मानसून होता है वो कमज़ोर पड़ जाता है। जेट स्ट्रीम का भी बहुत रोल है, जेट स्ट्रीम भारतीय मानसून को तेज करता है। तिब्बत का पठार ये भी बहुत मदद करता है, क्योंकि गर्मी के मौसम में अत्यधिक गर्म हो जाती है, वहाँ से कन्वेक्शनल करंट उठते हैं और वहाँ पे क्या होता है, हिमालय के अल्बिडो से फिर आपका थार का जो डेजर्ट है उससे हवाएँ निकलती हैं, ऊपर उठती हैं और इधर से फिर हवाएँ जो आपका हिंद महासागर के अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से फिर हवाएँ चलती हैं। फिर कह सकते हैं जो दक्षिण पश्चिम मानसून है फिर हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलता है, जिसकी वजह से बारिश होती है। तो इस प्रकार से आंसर इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आपका डी, जो गल्फ स्ट्रीम है ये एक जलधारा है। हालांकि आपका एल नीनो भी जलधारा ही है, तो ये गल्फ स्ट्रीम ये भी एक गर्म, गर्म जलधारा है और ये मैक्सिको की खाड़ी से उत्पन्न होता है, मैक्सिको की खाड़ी से, और ये उत्तर की तरफ चलता है। ठीक है, तो इस प्रकार से इसका आंसर क्या हो जाएगा कि गल्फ स्ट्रीम भारतीय मानसून को प्रभावित नहीं करता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भारत का मुख्य सूखा क्षेत्र है। तो भारत का जो मुख्य सूखा क्षेत्र है वो कौन सा है? अरावली पर्वत का पश्चिमी भाग। अरावली पर्वत के पश्चिमी भाग आप देख ही सकते हैं कि किस प्रकार से जो अरेबियन शाखा जो जाती हैं उनके पैरेलल होने के कारण हवाएं आगे बढ़ जाती हैं और यहाँ पे ये बारिश से अप्रभावित रह जाता है, यानी कि बारिश यहाँ पे कम होती है।
नेक्स्ट है, कोपेन द्वारा जलवायु के वर्गीकरण में मध्य गंगा की घाटी की जलवायु दर्शाई गई है। तो जो गंगा, मध्य गंगा की जो घाटी है इनको दर्शाया गया है सी डब्ल्यू जी में। जब हम लोग इसमें जलवायु पढ़ रहे हैं, इसमें कोपेन का नियम आप लोग देखेंगे, काफ़ी बेहतर तरीके से इसमें पढ़ाया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, झारखंड में किस मानसून से वर्षा प्राप्त होती है? तो झारखंड में दक्षिण पश्चिमी मानसून से वर्षा प्राप्त होती है। वैसे कहा जाए तो पूरे भारत में, पूरे भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून से ही बारिश प्राप्त होती है। लग कह सकते हैं कि लगभग 92% जो बारिश होती है वो आपके जो समर सीजन यानी कि गर्मी के मौसम में जो दक्षिण पश्चिम मानसून होता है उसी से प्राप्त होता है। और कुछ एक्सेप्शन छोड़ दिए जाए, जैसे कि तमिलनाडु है या कोरोमंडल तट, वहाँ पे शीतकाल में यानी कि जो ठंडी की मौसम होती है उससे बारिश प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, भारत के अकालग्रस्त क्षेत्रों में वर्षा की परिवर्तनशीलता पाई जाती है। तो ये पाया जाता है आपका तीस परसेंट से अधिक। भारत के जो अकालग्रस्त क्षेत्र हैं इनमें बारिश वर्षा की जो परिवर्तनशीलता होती है वो तीस परसेंट से अधिक होती है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को भी दबाएं जिससे कि जो भी अगला वीडियो पड़े उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।